चलिए नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का सत्यार्थी शर्मा परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाइए और लिंक को शेयर कर दीजिए। सभी का फिर से एक बार स्वागत है। प्रतिमा, निर्मला, रेखा, याशु, प्रिंस, सिद्धि, दिशा, किरण, संगीता, नेहा, शोभा, आकाश, सचिन, गोपाल, पूजा, सुरभि, कंचन, रेखा, संजय, भारती, मोनिका, महिमा राजपूत, नीलम, सीमा, रेखा, मोमेंट्स ऑफ लाइफ। चलिए सभी का स्वागत है और सब ज्वाइन भी हो चुके हैं। ठीक है, क्लास को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। आज का हमारा टॉपिक क्या है? आज का हमारा टॉपिक है menstrual cycle के बारे में हम पढ़ेंगे, मतलब कि मासिक चक्र के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, menstrual cycle जो होती है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले यदि हम बात करें तो सबसे पहले आप ये देखोगे कि जो मासिक चक्र होता है, ठीक है, मासिक चक्र पढ़ने से पहले आप ये समझो कि कोई भी जो बच्ची होती है वो 12 से लेकर 18 वर्ष की उम्र जो होती है उसकी, वो क्या कहलाती है? 12 से 18 में ये कहलाती है यौवन अवस्था, है ना। 12 से 18 की उम्र जो है वो क्या होती है? यौवन अवस्था, ठीक है, या यौवन अवस्था प्रारंभ होती है। तो 12 से 18 है, हम इसको क्या बोलते हैं? हम इसे बोलते हैं प्यूबर्टी एज। ठीक है, क्या बोलते हैं? प्यूबर्टी एज के नाम से हम इसे जानते हैं। ठीक है, इसी प्यूबर्टी एज में क्या होता है, तो ध्यान रखना, इसी प्यूबर्टी एज में शरीर के अंदर आपके द्वितीय लैंगिक लक्षण, द्वितीय लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं। ठीक है, द्वितीय लैंगिक लक्षण, द्वितीय लैंगिक लक्षण क्या होते हैं? विकसित होते हैं। तो आप कहोगे प्राथमिक क्या है फिर, तो प्राथमिक लैंगिक लक्षण क्या हो जाएगा? किसी भी महिला का प्राथमिक जो लैंगिक लक्षण है, प्राथमिक लैंगिक लक्षण, प्राथमिक लैंगिक लक्षण जो है वो हो जाएगा कि उसमें क्या होना चाहिए? अंडाशय होना चाहिए। ठीक है, क्या होना चाहिए? अंडाशय होना चाहिए। तो किसी भी फीमेल के अंदर 12 से 18 वर्ष की उम्र में द्वितीय लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं। और द्वितीय लैंगिक लक्षण जो विकसित होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? तो यहाँ पर आप लिखोगे कि वो लक्षण कौन-कौन से हैं।
ठीक है, वो लक्षण कौन कौन से हैं, तो लक्षणों के नाम लिखोगे आप, कौन कौन से लक्षण हो जाएंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा पहला स्तनों, स्तनों का आकार बढ़ना, स्तनों का आकार बढ़ना, ठीक है। उसके अलावा गर्भाशय, गर्भाशय तथा, तथा क्लाइटोरस, गर्भाशय तथा क्लाइटोरस का विकास होना, ठीक है। उसके अलावा क्या होना, प्यूबिक हेयर आना, प्यूबिक हेयर आना, प्यूबिक हेयर आना, जिसे हम क्या बोलते हैं, एडनार्चे, एडनार्चे, ठीक है। प्यूबिक हेयर आने को एडनार्चे बोलते हैं। उसके साथ ही क्या होना, तो उसके साथ शरीर में, शरीर में गोलाई आना, शरीर में गोलाई आना, ठीक है। उसके अलावा क्या होना, तो ध्यान रखना मुहासे, मुहासे निकलना, मुहासे निकलना। और एक हो जाएगा आपका आवाज, आवाज का पतला होना, आवाज का पतला होना, ठीक है। और इन्हीं सभी के साथ, इन्हीं सभी के साथ एक मुख्य लक्षण होता है कि इनके साथ क्या होगा, इनके साथ एक मुख्य लक्षण जो होगा और उसे हम क्या बोलते हैं, मासिक चक्र, मासिक चक्र प्रारंभ होना, मासिक चक्र प्रारंभ होना, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये देखोगे कि किसी भी महिला के अंदर 12 से लेकर 18 वर्ष की उम्र जो है वो प्यूबर्टी एज कहलाती है। प्यूबर्टी एज के अंतर्गत कौन-कौन से लक्षण होते हैं, तो सबसे पहले द्वितीय लैंगिक लक्षण विकसित होंगे, जैसे कि स्तनों का आकार बढ़ना, गर्भाशय तथा क्लाइटोरस का विकास होना, आंतरिक रूप से प्यूबिक हेयर आना, ठीक है, प्यूबिक हेयर आना। उसके अलावा प्यूबिक हेयर का मतलब होता है अंडर आर्म्स वगैरह में बाल आना, ठीक है। उसके बाद फिर हो जाएगा शरीर की गोलाई, मतलब जो लड़की होती है उसके शरीर की जो गोलाई होती है वो निर्धारित होती है, मुहासे निकलते हैं, आवाज पतली होती है, और एक लक्षण क्या है, मासिक चक्र प्रारंभ होना, ये मुख्य लक्षण है, ठीक है। आपसे पूछा जाए प्यूबर्टी आने के पीछे कौन से हार्मोन जिम्मेदार होते हैं, ठीक है, तो कौन-कौन से हार्मोन जो है मासिक चक्र के प्रति रिस्पॉन्सिबल हैं, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे वो, ठीक है। यहाँ पे इस समय जो हार्मोन जिम्मेदार होते हैं वो हार्मोन कौन से हो जाएंगे, एफएसएच और एलएच, ठीक है। ये, ये दोनों हार्मोन ही होते हैं जो इन सब का क्या होते हैं, कारण होते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी बेसिक सी बात कि भैया प्यूबर्टी आएगी तो मासिक चक्र चालू होगा, है ना। तो ये सब चीजें तो होती हैं, कंफर्म में होती हैं किसी भी लड़की के साथ। इसका स्क्रीनशॉट लो, आगे चलते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं।
ठीक है, अब ये तो हो गया। अब देखो, अब यदि हम बात करें इसके आगे कि मासिक चक्र की, है ना, अब हम बात करते हैं किसकी, मासिक चक्र की। ठीक है, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है मासिक चक्र, मासिक चक्र। ठीक है, मासिक चक्र। इस मासिक चक्र में आपको क्या लिखनी है, प्रमुख शब्दावली। ठीक है, क्या लिखनी है, प्रमुख, प्रमुख, प्रमुख शब्दावली, प्रमुख शब्दावली, प्रमुख शब्दावली। ठीक है, प्रमुख शब्दावली किसकी लिखनी है, प्रमुख शब्दावली। प्रमुख शब्दावली जैसे कि मतलब प्रथम बार आने को क्या बोलते हैं, लास्ट बार आने को क्या बोलते हैं, किसी के मासिक चक्र कम चलेंगे तो उसको क्या बोलेंगे। ठीक है, तो अब प्रमुख शब्दावली लिखनी है। सबसे पहले शब्दावली हो जाएगी कि जब भी किसी महिला को, है ना, जब भी किसी महिला को प्रथम बार क्या होना, प्रथम, प्रथम बार, प्रथम बार रक्त स्राव होना, प्रथम बार रक्त का स्राव होना क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है मेनार्की। क्या कहलाता है, मेनार्की, या इसे हम क्या बोलते हैं, रजोदर्शन कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, रजोदर्शन। ठीक है, उसके बाद देखो यहाँ पर मासिक चक्र, मासिक चक्र, मासिक चक्र की, मासिक चक्र की समाप्ति, मासिक चक्र की समाप्ति क्या कहलाती है, तो मीनोपोज कहलाती है। क्या कहलाती है, मीनो, मीनोपोज कहलाती है, मीनोपोज। और ये कब होता है, 45 से 50 की आयु में, है ना। क्या हो जाएगा, 45 से 50 की आयु में। ठीक है, तो पहला तो क्या हो गया आपका, पहला हो गया, आप देखो बहुत सारी चीजें हैं, टर्म मैं आपको लिखा रही हूँ, लिखते चले जाना। पहला हो गया मेनार्की। फिर देखना जब किसी के मासिक चक्र जो होते हैं वो नियमित रूप से चलते हैं तो हम उसे बोलते हैं यूमेनोरिया। ठीक है, क्या बोलते हैं, यूमेनोरिया। तो नियमित रूप से, नियमित, नियमित रूप से मासिक चक्र, नियमित रूप से मासिक चक्र का चलना, चक्र चलना, कोई दिक्कत नहीं है। यूमेनोरिया क्या कहलाएगा, यूमेनोरिया, यूमेनोरिया, यूमेनोरिया। ठीक है, तो निश्च मतलब कि ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, मासिक चक्र हर मंथ जो है टाइम से आते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया से मासिक चक्र चल रहे हैं। उसके बाद किसी किसी को मासिक चक्र आते ही नहीं है, उसे हम क्या बोलते हैं, ए मेनी, एमेनोरिया। ठीक है, क्या बोलते हैं, एमेनोरिया। ठीक है, तो ध्यान रखना, हाँ यूमेनोरिया हो गया। उसके बाद लिखना इसमें मासिक चक्र की अनुपस्थिति, मासिक चक्र की अनुपस्थिति, अनुपस्थिति ये क्या कहलाती है? ए, ए मेनोरिया, एमेनोरिया। ठीक है, मतलब कि किसी को मासिक चक्र ही नहीं आ रहे हैं तो हम उसे क्या बोलेंगे? एमेनोरिया के नाम से हम उसे जानेंगे। ठीक है, क्या जानेंगे? एमेनोरिया के नाम से जानेंगे। ठीक है, और यदि मान लो किसी को छह महीने तक मासिक चक्र आए, ठीक है, क्या आ जाएगा? अगर किसी को छह महीने तक तो मासिक चक्र आए और फिर बंद हो गए, छह महीने किसी को पीरियड आया और फिर बंद हो गए, तो उसे क्या बोलेंगे? सेकेंडरी एमेनोरिया। ठीक है, तो वो आप शब्दावली भी लिख लेना कि छह माह बाद, छह माह बाद, ठीक है, या छह माह बाद या छह माह तक, है ना, मासिक चक्र नहीं आना, छह माह, छह माह बाद मासिक चक्र, मासिक चक्र नहीं आना, तो वो क्या कहलाएगा? सेकेंडरी एमेनोरिया। क्या कहलाएगा? सेकेंडरी, पहले आते थे अब नहीं आ रहे छह महीने से, ठीक है, सेकेंडरी एमेनोरिया, सेकेंडरी एमेनोरिया। ठीक है, इस टर्मोलॉजी को लिखो, हाँ इस टर्मोलॉजी को लिखो। देखो उसके बाद फिर यह क्या होता है कि किसी किसी महिला के अंदर बहुत ज्यादा पीड़ाजनक, मतलब कि उनको ना बहुत ज्यादा दर्द होता है, उसे क्या बोलते हैं? डिसमेनोरिया। ठीक है, क्या बोलते हैं? डिसमेनोरिया, दर्द के साथ पीरियड आना, दर्द होना बहुत ज्यादा। ठीक है, तो पीड़ादायक, अगर किसी को बहुत ज्यादा पीड़ा होती है, पीड़ादायक, पीड़ादायक मासिक चक्र, पीड़ादायक मासिक चक्र क्या कहलाता है? डिसमेनोरिया। ठीक है, डिस, डिसमेनोरिया, डिसमेनोरिया कहा जाता है। यह सब पूछे जाते हैं, ये टर्मोलॉजी है, इसको स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है ना। अरे छह माह से मतलब ये है कि पहले तो किसी को आ रहे थे, फिर अचानक उसको मासिक चक्र बंद हो गया और उसको बंद हुए को छह महीने हो गए, छह महीने से पीरियड ही नहीं आ रहे उसको, पहले आते थे पर अभी बंद हुए को छह महीने हो गए, तो हम उसे कहेंगे सेकेंडरी एमेनोरिया। और यदि मान लो कोई लड़की है, उसको बारह तेरह साल में आ जाने थे, लेकिन उसको सोलह साल की हो गई है लेकिन मासिक चक्र नहीं आए, तो फिर उसे क्या बोलोगे? एमेनोरिया। ठीक है ना।
हाँ, इसके अंदर ये वाला पूछा है आपका, एमेनोरिया वाला पूछा है ना एग्जाम में कि मासिक चक्र की अनुपस्थिति जो है उसे क्या कहा जाता है, एमेनोरिया। ये प्रश्न आया है, ठीक है, ये वाला प्रश्न आया है, मैं इस पर वो लगा देती हूँ, हाईलाइट कर देती हूँ इसे। ये मासिक चक्र की अनुपस्थिति से ये जो है ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो हम सारी टर्म लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये नाम लिख लो आप लोग, मैं और लिखवा देती हूँ, ठीक है। अगर किसी को मान लो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, पीरियड के दौरान दर्द होता है, तो हम उसे डिसमेनोरिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा आपका, मेनोरेजिया। मेनोरेजिया का मतलब होता है किसी को बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होना, ठीक है। तो एक लास्ट और लिख लो, अतिस्राव, मतलब ब्लड बहुत ज्यादा जाता है ना किसी किसी को, अति स्राव, अतिस्राव, अतिस्राव का मतलब होता है ज्यादा, ज्यादा ब्लीडिंग होना, ज्यादा ब्लीडिंग होना, ज्यादा ब्लीडिंग होना। किसी किसी को ऐसा होता है कि पीरियड के दौरान उसको बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होती है, ठीक है, उसको बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होती है, तो उसको हम बोलते हैं अतिस्राव, और उसको क्या बोलोगे, उसको बोलोगे मेनोरेजिया, ठीक है। क्या बोलोगे, मेनोरेजिया। जगह नहीं बच्ची लिखने की, मेनोरेजिया, मेनोरेजिया, मेनोरेजिया। ये मैंने आपको बहुत सारी टर्मोलॉजी लिखवा दी है, ये पूछी जाती है, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है। तो ये जो है टर्मोलॉजी लिख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बात करते हैं। हाँ एक और लिख लो, ओलिगोमेनोरिया, है ना, जगह नहीं बची, यहीं पे लिख दूं, ओलिगो, ओलिगो मेनोरिया। ओलिगोमेनोरिया का मतलब होता है कि किसी किसी को मासिक चक्र जो क्या है, अनियमित है, कभी आता है कभी नहीं आता, तो फिर इस कंडीशन को भी तो कुछ बोलेंगे ना, तो इसको बोलेंगे अनियमित, अनियमित, अनियमित मासिक चक्र का आना ओलिगोमेनोरिया के बाद, अ, जो है कहा जाता है, ठीक है। हाँ ठीक है। हाँ, और एक होता है मैस्टोडीनिया, एक टर्म और लिख लो, मैस्टोडीनिया, मैस्टोडीनिया, मैस्टोडीनिया किसे कहोगे? मैस्टोडीनिया का मतलब होता है स्तनों में दर्द होना, स्तनों, स्तनों में दर्द, स्तनों में दर्द होना, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सारी टर्मोलॉजी मैंने आपको लिखा दी है, आप कुछ नहीं बचा इसमें ऐसा, कोने में नीचे नहीं लिखूं, ठीक है।
ठीक है, चलो हो गया, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। हाँ हाँ, वो अल्प स्राव में जाएगा। एमेनोरिया जो है, अमेनोरिया, एमेनोरिया लिखा, ठीक है, मतलब मासिक चक्र बिल्कुल लो हो जाना, हो गया ना। अब आगे चले, ठीक है। अब देखो, हाँ, उसके पहले आपका सुपरवाइजर का जो कोर्स है उसमें आप कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो शिरीन ट्वेंटी के नाम से, ठीक है। ये ऑनलाइन कोर्स है, आपको अगर परचेस करना हो तो आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा ये, ठीक है। इसमें आपको पूरी जो है थ्योरी, सभी सब्जेक्ट की पूरी थ्योरी आपको दी गई है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं और अब बात करेंगे हम कि जो मासिक चक्र होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं मासिक चक्र की। मासिक चक्र मैंने शब्दावली लिखा दी है। मासिक चक्र में यदि हम बात करें तो आप बोलोगे कि ये चार अवस्था में, चार अवस्था में, चार अवस्था में बांटा गया है, चार अवस्था में बांटा गया है। मासिक चक्र को हम चार अवस्था में बांटते हैं, है ना। और चार अवस्था में आप देखोगे कि मासिक चक्र कितने दिन का होता है, तो मासिक चक्र जो है वो 28 दिन का होता है। 28 दिन का क्या होता है, चक्र होता है, ठीक है। पूरे महीने के अंदर 28 दिन की क्या होती है, ये साइकिल होती है, ठीक है ना। हाँ, क्या होती है, साइकिल होती है। बताएंगे समय से पहले जो पीरियड आते हैं, ठीक है। चलो अभी पहले ये तो समझो, मैं बताऊंगी उसको भी, ठीक है। तो क्या होता है, 28 दिन से पहले की साइकिल। अब यहाँ पर आप देखोगे कि 28 दिन जो है उसको हम चार भागों में डिवाइड कर लें। सबसे पहला फेज, ठीक है, सबसे पहला फेज जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं रजोस्त्राव, ठीक है। क्या बोलते हैं, रजोस्त्राव, ठीक है। पहला फेज कौन सा है, रजोस्त्राव। मतलब इसमें क्या होती है, इसमें ब्लीडिंग होती है, है ना, ब्लड का आना। अब ब्लड क्यों आता है, क्योंकि एंडोमेट्रियम टूटती है तो क्या होता है, ब्लड आता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुअल कहते हैं, मेंस्ट्रुअल कहते हैं, ठीक है। क्या बोलोगे इसे, इसे लिख लेना, इसे बोलते हैं हम मेंस्ट्रुअल, ठीक है, मेंस मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल, ठीक है। तो मेंस्ट्रुअल फेज, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज में होता क्या है, सबसे पहले जो फेज है ये आपका चलेगा एक से लेकर एक से पांच दिन, एक से पांच दिन। और इसमें क्या होता है, इसमें एंडोमेट्रियम, इसमें एंडोमेट्रियम के टूटने से, एंडोमेट्रियम के टूटने से, टूटने से रक्त स्राव होता है। एंडोमेट्रियम के टूटने से रक्त स्राव होता है। ठीक है, ये जो एंडोमेट्रियम आपको दिख रही है, ये अंदर वाली, ये परत टूट जाती है और रक्त स्राव होता है। ठीक है, लेकिन ऐसा होता क्यों है? अगर हम बात करें कि रक्त स्राव जो ब्लीडिंग होती है वो होती ही क्यों है, ठीक है, तो आप ये देखोगे, देखो जैसे हमारे पास क्या है, ये है क्या, गर्भाशय। गर्भाशय में ये क्या है, एंडोमेट्रियम होती है, और इस एंडोमेट्रियम के पास क्या है, इस एंडोमेट्रियम के पास नसें हैं। क्या है, इसके पास नसें हैं। इसके पास क्या जा रहा है, इसके पास जा रहा है ब्लड। ठीक है, अब देखो होता क्या है कि ये ना एंडोमेट्रियम जो होती है, एंडोमेट्रियम को ब्लड सप्लाई हो रहा है, ऑक्सीजन मिल रही है, ब्लड सप्लाई हो रहा है, तो ये सब चीजें चल रही हैं। लेकिन जब हमारे शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाता है, प्रोजेस्ट्रॉन कम हो जाएगा, तब एंडोमेट्रियम को जो ब्लड सप्लाई है, ब्लड सप्लाई, एंडोमेट्रियम की ब्लड सप्लाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और इसकी ब्लड सप्लाई कम होने से ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी। ठीक है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी एंडोमेट्रियम को, और इसी कारण से एंडोमेट्रियम का जो आपको ये भाग दिखता है ना, जो ब्लड के रूप में आता है, वह आपको थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक कलर का, डार्क कलर का दिखता है। क्यों दिखता है? क्योंकि उसमें ऑक्सीजन लेवल कम हो चुका है, दीवारें अब मरने वाली हैं और दीवारें टूट के बाहर आ जाती हैं। तो प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन होता है इसका लेवल डाउन हो जाता है, तभी यहाँ पे जो दीवारें हैं इनको ब्लड सप्लाई बंद हो जाती है। ब्लड सप्लाई बंद होने के कारण ये पूरी दीवारें टूट के शरीर से बाहर आ जाती है। ठीक है, दूसरा पॉइंट, पहला तो ये समझ में आया कि बाहर क्यों आती है दीवारें। दूसरा पॉइंट हम ये समझेंगे कि ये जो ब्लड होता है मासिक चक्र का, वो जमता नहीं है। मासिक चक्र का जो ब्लड होता है ना, वो जमता नहीं है, मतलब उसका ऐसे ऐसा नहीं कि बाहर आके उसकी क्लॉटिंग वगैरह हो गई ना, या फिर ऐसा नहीं है, ऐसा भी तो होना चाहिए। हमारी उंगली कट जाती है तो उंगली में से ब्लड निकलता है तो वहां पे वो रक्त का थक्का जम जाता है, लेकिन वेजाइना के आसपास ऐसा कुछ थोड़ी होता कि रक्त का थक्का जम जाए, वहां भी रक्त का थक्का जमना चाहिए था ब्लीडिंग के कारण तो, लेकिन ब्लड नहीं जमता। किसका नहीं जमता? मासिक चक्र का ब्लड नहीं जमता। ठीक है, और इसी कारण से, ठीक है, इसी कारण से ध्यान रखना, क्यों नहीं जमता, क्योंकि इसमें फाइब्रिन नहीं पाया जाता। रक्त का थक्का जमाने वाला जो प्रोटीन होता है वो मासिक चक्र के रक्त में अनुपस्थित होता है। ठीक है, तो आप ये भी लिख लेना क्यों होता है। देखो रक्त स्राव, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर, प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर गिरता है, गिरता है, ठीक है, जिससे, जिससे एंडोमेट्रियम को, जिससे एंडोमेट्रियम को, एंडोमेट्रियम को ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। ब्लड सप्लाई क्या होती है? कम हो जाती है, कम हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है, और इसी कारण से वो टूट जाती है। दूसरा पॉइंट है, रक्त नहीं जमता, रक्त नहीं जमता क्योंकि, क्योंकि इस रक्त में, इस रक्त में क्या गायब है? इस रक्त में फाइब्रिन नहीं पाया जाता, इस रक्त में फाइब्रिन नहीं पाया जाता, फाइब्रिन नहीं पाया जाता, ठीक है, फाइब्रिन नहीं पाया जाता, ठीक है। तो ये जो मासिक चक्र का ब्लड है वो नहीं जमेगा। और क्यों नहीं जमेगा? क्योंकि उसके अंदर जो है फाइब्रिन नहीं होता जो उसको जमा दे, इसलिए जो ये ब्लड है मासिक चक्र का, ये ब्लड नहीं जमता। दूसरी हम बात करें कितना ब्लड आता है, ध्यान रखना मासिक स्राव जो होता है उसमें 15 से 80 एम एल जो है रक्त स्राव होता है, ठीक है, हाँ 15 से 80 एम एल। तो ब्लड की क्वांटिटी भी लिख लेना यहाँ पे, कितना ब्लड जो है शरीर से जाता है हमारा, तो ब्लड की क्वांटिटी लिखना, ब्लड कितना हो जाएगा, ब्लड हो जाएगा पंद्रह से, पंद्रह से अस्सी एम एल, पंद्रह से अस्सी एम एल, है ना। मासिक स्राव मतलब मंथ में जो स्राव होता है उसके अंदर 15 से 80 एम एल जो है ब्लड हमारा, अ, बहता है, ठीक है। अगर इससे अधिक हो, अधिक होने पर, अधिक होने पर, अधिक होने पर, अधिक होने पर एनीमिया, अधिक होने पर एनीमिया रोग होता है, एनीमिया रोग होता है। अधिक होने पर क्या होता है, हमें एनीमिया रोग होता है, ठीक है। हाँ, अधिक होने पर कितना हो जाएगा, एनीमिया रोग हो जाएगा। मतलब कि किसी को ज्यादा ज्यादा ब्लीडिंग होती है ना, तो अगर उसकी ब्लीडिंग प-, 80 के लगभग है, 80 है या 80 से कम है, इसके अंदर अंदर अगर ब्लीडिंग हो रही है तो ठीक है, और अगर इससे ज्यादा हो जाएगी तो फिर क्या हो जाएगा, उसको ब्लड की प्रॉब्लम हो जाएगी, उसको एनीमिया हो जाएगा, है ना, उसको एनीमिया के लक्षण दिखने, देखने को मिलेंगे, जो कि अच्छा नहीं है, ठीक है। हाँ देखो ये सब हार्मोन के कारण होता है संगीता। सभी के जितने भी पीरियड, पीरियड होते हैं ना, पीरियड के दो कारण है। पीरियड, इन जो आपके कंटिन्यू नहीं हो पाते उसके दो रीजन हो सकते हैं, या तो वो महिला की डाइट अच्छी नहीं है या तो उसको हार्मोन प्रॉब्लम है। तीसरा कोई रीजन नहीं होता पीरियड के पीछे। अगर आ रहे हैं और बाद में कम हो रहे हैं तो फिर आपकी डाइट की प्रॉब्लम है, आप खाना जो है प्रॉपर नहीं लेते हो, आपका खाना पीना सही नहीं है, और या तो फिर आपको हार्मोन, पीसीओडी का नाम सुना है, पीसीओडी टेस्ट होता है, वो यही होता है, हार्मोन चेक करते हैं क्योंकि पूरा सब कुछ हार्मोन पे टिका है, ठीक है। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर आगे बात करते हैं। और इसी बीच जो दर्द होता है मासिक चक्र में, जो दर्द होता है वो दर्द इसलिए होता है क्योंकि जब हम आपके शरीर से जुड़ी हुई कोई चीज टूटेगी, है ना, आपके शरीर के टिश्यू जब टूटेंगे, क्रैक होंगे, तो दर्द तो होगा ना, आपके शरीर की कोई चीज टूट रही है तो इसलिए वो दर्द होता है, एंडोमेट्रियम के टूटने का दर्द होता है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, ये हो गया, नेक्स्ट पे चलते हैं। पहला तो ये हो गया, ठीक है, पहला तो पॉइंट ये हो गया, क्या होगा, एक से पांच दिन क्या होता है, रक्त स्राव होगा। अब पांचवें दिन क्या होगा देखो, अब दूसरा पहली स्टेज पढ़ ली हमने, ठीक है, मासिक चक्र की पहली स्टेज हम पढ़ चुके हैं, क्या होती है, ठीक है, मासिक चक्र, मासिक चक्र की पहली स्टेज हमने कंप्लीट करी, ब्लीडिंग होती है एक से पांच दिन, क्या होती है, ब्लीडिंग होती है, ठीक है, मेंस्ट्रुअल, ठीक है, क्या होती है, ब्लीडिंग होती है। इसमें पहली स्टेज पढ़ ली, पहली स्टेज क्या थी, पहली स्टेज थी, पहली स्टेज थी रक्त स्राव, ठीक है, क्या होना, रक्त का स्राव होना, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं मेंस्ट्रुअल फेज, ठीक है, मेंस्ट्रुअल फेज, ठीक है। ये कब होता है, एक से पांच दिन का होता है। कितना होता है तो लिख लेना एक से पांच दिन, एक से पांच दिन। ये ब्लड वगैरह आ गया, खत्म हो गई। अब धीरे धीरे ब्लीडिंग, ब्लीडिंग क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। तो अब यहां से आप देखोगे छह से लेकर लगभग तेरह दिन का समय की हम बात करते हैं, है ना, या फिर पहले हम लिख ही देते हैं। इसको क्या नाम देते हैं, इसको देते हैं हम ग्रेफियन, ग्रेफियन फॉलिकल का निर्माण होता है, या इसे बोलते हैं प्रोलीफेटिव, प्रोलीफेटिव फेस, ठीक है, प्रोलीफेटिव फेस, ठीक है, प्रोलीफेटिव फेस कब से होगा, तो छठे दिन से शुरू होता है, लगभग तेरह दिन तक चलता है। तो दूसरा फेस कौन सा हुआ, प्रोलीफेटिव। ये प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में, ये एग्जाम का प्रश्न है। प्रोलीफेटिव अवस्था के बारे में पूछा है। प्रोलीफेटिव अवस्था किसे बोलते हैं, इसी को फॉलिक्यूलर अवस्था भी बोलते हैं, इसी को डिम्ब अवस्था भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, फॉलिक्यूलर अवस्था या डिम्ब अवस्था, है ना। अन्य नाम लिख लेना इसका, अन्य नाम, अन्य नाम क्या हो जाएंगे? फॉलिक्यूलर, फॉलिक्यूलर अवस्था, फॉलिक्यूलर या डिंब अवस्था, ठीक है, डिंब अवस्था, डिंब का निर्माण होता है, मतलब कि जो है अब अंडा बनेगा। तो अभी ब्लीडिंग तो हो गई, अब ब्लीडिंग हो गई, अब छह से आठ दिन होगा क्या, मतलब छह से तेरह दिन क्या होगा, ब्लीडिंग जब बंद हो जाती है तो इस बीच हमारी जो ओवरी होती है, है ना, हमारा जो अंडाशय है उसके अंदर यहाँ पर किसका निर्माण होता है, ग्रेफियन फॉलिकल का निर्माण होता है, ठीक है, किसका निर्माण होता है, ये ग्रेफियन फॉलिकल। तो इस बीच क्या ना, किसका निर्माण हुआ, ग्रेफियन फॉलिकल का निर्माण हुआ। किसका निर्माण हुआ, ग्रेफियन फॉलिकल का निर्माण होता है। और जैसे ही ग्रेफियन फॉलिकल बन जाती है इन तेरह दिनों में, तो इसी बीच इस अंडे से, है ना, ये जो ग्रेफियन फॉलिकल है इससे एस्ट्रोजन हार्मोन निकलता है, एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन हार्मोन निकलेगा। और ये एस्ट्रोजन हार्मोन छह से तेरह दिन के बीच क्या करेगा, हमारी जो दीवार टूट गई थी, है ना, जो दीवार टूट गई थी, तो ये क्या करेगा, उस दीवार की मरम्मत कर देगा। ये दीवार वापस बन रही है और क्या हो गई है, ये दीवार वापस बन रही है। तो एस्ट्रोजन इससे बनेगा, छह से तेरह दिन के अंदर वापस से एस्ट्रोजन का लेवल हाई हो जाएगा। और एस्ट्रोजन हमारे गर्भ के अंदर पहुंचकर किसका निर्माण करता है, एंडोमेट्रियम का निर्माण करता है। तो देखो जो टूटी हुई आपकी संरचना थी शरीर में, वो धीरे धीरे फिर से बनने लगी, ठीक है। और इस समय एफएसएच हार्मोन ये सब काम करवाता है। एफएसएच हार्मोन ग्रेफियन फॉलिकल बनाएगा और ग्रेफियन फॉलिकल बनने के बाद उसमें से एस्ट्रोजन हार्मोन निकलेगा। एस्ट्रोजन हार्मोन गर्भ में जाकर एंडोमेट्रियम को फिर से बना देगा, जो कि अभी हमने देखा कि पहली स्टेज में टूट के शरीर से निकल गई थी, वो आपके छह से तेरहवें दिन वापस से क्या होती है, बनने लगती है, ठीक है। तो ये सब चीजें होती है। हाँ, उल्टी, सर दर्द, पैर दर्द, ये सब हार्मोनल प्रॉब्लम है। सबकी बॉडी अलग अलग होती है, हमारे हार्मोन चेंज होते हैं, हमें अलग अलग प्रकार की प्रॉब्लम होती है। किसी का सर दर्द होता है, किसी के पैर सूज जाते हैं, किसी के पेट में दर्द होता है, किसी को उल्टियाँ होती हैं, ये सब हार्मोन के कारण। इवन गर्भ अवस्था में खट्टा खाने का मन भी हार्मोन के कारण होता है, ठीक है। तो देखो आपने देखा कि छह से तेरह दिन में हमारी फिर से दीवार बन गई है। इस फेज को हमने क्या नाम दिया, फॉलिक्यूलर फेज। इसी को हम क्या बोलते हैं, प्रोलिफेरेटिव फेज। तो यहां तक का काम हो गया प्रोलिफेरेटिव फेज का। अब क्या होगा, अब आएगा तीसरा चरण, ठीक है, मासिक चक्र का तीसरा चरण, वो मैं यहां लिख देती हूँ, मासिक चक्र का तीसरा चरण, ठीक है।
तीसरा चरण, तीसरा चरण, तीसरे चरण को हम क्या नाम देते हैं? तीसरे चरण को हम नाम देते हैं अंडोत्सर्ग। अंडोत्सर्ग, अंडोत्सर्ग के नाम से, मतलब ओव्यूलेशन के नाम हम इसे देते हैं। ओव्यूलेशन का मतलब क्या होता है? ओव्यूलेशन का मतलब ये होता है कि अब ये जो फॉलिकल है इसमें से अंडा टूट के बाहर आ जाएगा, मतलब अंडा इस कवच को तोड़कर बाहर की ओर प्रस्थान करेगा। तो अंडा फेलोपियन ट्यूब में आ जाता है कौन से दिन? तो आपके चौदहवें दिन जो होता है, इस दिन एग्जैक्ट, ठीक है। अगर आप एक चीज नोटिस करो तो अट्ठाईस दिन का आधा है ये, अट्ठाईस दिन का आधा करोगे तो क्या हो जाएगा? चौदह दिन हो जाएंगे। तो चौदहवें दिन वापस से अंडा रिलीज होगा, मतलब क्या हो जाएगा? अंडोत्सर्ग हो जाएगा। और ये जो है अंडा ये कहाँ आ जाएगा? फेलोपियन ट्यूब में आ जाएगा, ठीक है। इस दिन क्या होगा? ये जो अंडा है चौदहवें दिन फेलोपियन ट्यूब में आ जाएगा, फेलोपियन, फेलोपियन ट्यूब, ठीक है। तो अंडा कहाँ आ चुका है? फेलोपियन ट्यूब में आ चुका है। ये इस दिन आता है, मासिक चक्र के को हाफ कर लो उस दिन आता है, ठीक है। तो तीसरी जो स्टेज हो गई वो क्या हो गई? वो हो गई आपका चौदहवें दिन की हो गई है, ठीक है। चलिए, हाँ, सब हार्मोनल प्रॉब्लम है, लेट आना, ये सब चीजें किसी को आता ही नहीं, बॉडी प्रॉब्लम है, ठीक है। या तो हो सकता है कि उसके अंदर अंडाणु का ही उत्पादन नहीं हो रहा हो। अगर किसी को परमानेंट ही नहीं आ रहे हैं तो उसका मतलब उसमें अंडे ही नहीं बनते, वो बांझ प्रवृत्ति वाला काम हो जाएगा फिर। और अगर किसी को आगे पीछे हो रहे हैं तो उसकी बॉडी प्रॉब्लम है, खाना पीना सही नहीं है, कमजोरी है बॉडी के अंदर, हार्मोन लेवल सही नहीं है, ठीक है, हार्मोन गड़बड़ाए हुए हैं उसके, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीस, तीसरा फेज। अब किसकी बात करते हैं? अब बात करते हैं चौथे फेज की, ठीक है। अच्छा, उससे पहले राजस्थान mahila supervisor वालों के लिए भी जो है आपका ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है। satyadhi sharma classes के ऐप पर जाइएगा आप, वहां पर भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए ट्वेंटी परसेंट तो आप कूपन कोड अप्लाई कर, कर देना शिरीन ट्वेंटी के नाम से, ठीक है, शिरीन ट्वेंटी, शिरीन ट्वेंटी के नाम से कूपन कोड अप्लाई कर देना तो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं चौथे फेज की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो चौथा फेज समझना इसको, फोर्थ फेज, ठीक है, फोर्थ फेज, फोर्थ फेज मतलब आखिरी चरण, ठीक है, आखिरी चरण, आखिरी चरण, अंतिम चरण, ठीक है, लास्ट फेज बोलो इसको, लास्ट, ठीक है। अब आखिरी चरण में क्या होता है, इसको हम जानते हैं किसके नाम से, ल्यूटियल फेज के नाम से। किसके नाम से? Luteal, luteal phase, luteal phase, ठीक है, ल्यूटियल चरण। और ल्यूटियल चरण में क्या होता है, इसको बहुत आराम से समझना, पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। हाँ, कल से शुरू हो रही है, पंद्रह तारीख से नया बैच शुरू हुआ ना, बताया तो था आपको, ठीक है। एक बार इस चीज को समझना, अंतिम चरण में क्या होता है, ल्यूटियल फेज में प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बनता है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, हार्मोन का, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्तर बढ़ता है, ठीक है। क्या होता है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्तर बढ़ता है। अब आप बोलोगे अगर इसका स्तर बढ़ेगा तो फिर मासिक चक्र कैसे चालू होगा? इस चीज को समझना कि अभी जो अंडाशय था, अंडाशय में से क्या हुआ, जो अंडाशय है, अंडाशय में से अभी अंडा निकल के आया था, ठीक है। मान लो ये अंडाशय में से एक अंडा कहाँ आया, फेलोपियन ट्यूब में आया, ठीक है। अब फेलोपियन ट्यूब में आया, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर एंडोमेट्रियम बन चुकी थी हमारी, ठीक है। ये एंडोमेट्रियम 6 से 13 दिन में क्या हो चुकी है, एंडोमेट्रियम का निर्माण हुआ, एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम का निर्माण हो चुका है। अब क्या होगा, अब ये अंडा लुढ़क कर कहाँ आने को तैयार है, गर्भ में आने को तैयार है। लेकिन अभी हमारा जो गर्भ है उसको ये नहीं पता कि निषेचन होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो आप देखोगे लगभग 16 से 28 दिन, 16 से 28 दिन है ये फेज चलता है, ल्यूटियल फेज, ठीक है। जैसे ही अंडा टूट, अंडा कवर में से टूट के गर्भ में आने को तैयार होता है, तो ये टूटी हुई संरचना मैंने कल पढ़ाया था, कॉर्पस ल्यूटियम कहलाती है। तो यहाँ पर ल्यूटियल फेज में ही किसका निर्माण हुआ होगा, कॉर्पस ल्यूटियम का निर्माण हुआ, कॉर्पस ल्यूटियम का निर्माण हुआ होगा, ठीक है। अब इस ये एस्ट्रोजन क्या करेगा, एस्ट्रोजन हार्मोन देखेगा कि अरे एंडोमेट्रियम तो बन गई है, मतलब कि अंडा जो है, अंडा आके यहाँ पे चिपकेगा, मतलब कि इसको ऐसा लगता है कि निषेचन होने वाला है, ठीक है। लेकिन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन क्या करता है, उसको लगता है कि एंडोमेट्रियम जो बन चुकी है वो अंडे के चिपकने के लिए अभी क्या है, पतली है, तो मैं इसको और मोटा कर देता हूँ और गाढ़ा कर देता हूँ। तो ये क्या करता है, ये जो हमारा प्रोजेस्ट्रॉन है वो एंडोमेट्रियम की मोटाई को और बढ़ा देता है। तो ये क्या करता है, एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम की मोटाई, एंडोमेट्रियम की मोटाई बढ़ाता है, एंडोमेट्रियम की मोटाई बढ़ाता है, ठीक है। और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल जब बढ़ता है तो इसी कारण से पीरियड से पहले पहले 10-15 दिन जो होते हैं उसमें कुछ जो फीमेल होती है उनको बॉडी थोड़ी सी ऐसा लगता है कि सूज गई है, स्वेलिंग आ गई है, स्तनों का आकार बढ़ जाता है, है ना, उनको हैवीनेस फील होती है, या उनको हाथ पैर दर्द करना, ये सब चीजें शुरू होने लगती हैं। क्यों? क्योंकि प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ा हुआ है अभी बॉडी के अंदर। अब क्या होगा, अब ये अंडा 24 घंटे जिएगा और 24 घंटे बाद ये तो मर जाता है।
अब अंडा तो मर गया, ठीक है, अब ये निषेचन तो हुआ ही नहीं, इसका अंडा तो मर गया, मतलब कि अंडे को शुक्राणु नहीं मिल पाए, किसी ने कोई किसी प्रकार का शारीरिक संबंध नहीं बना पाया कोई, ठीक है, तो अंडा बेचारा क्या हुआ, उसको शुक्राणु नहीं मिल पाए, अंडा 24 घंटे जिया और मर गया। तो अब हमें क्या इस दीवार का कुछ काम है? अब इस दीवार का कुछ काम है? नहीं है। इस कारण से जब एंडोमेट्रियम जो है आपकी वो 28वें दिन तक भी उसमें किसी प्रकार का इम्प्लांटेशन नहीं होता तो क्या होता है, ये एंडोमेट्रियम टूटने लगती है। क्यों? क्योंकि जैसे ही 28 दिन कंप्लीट होते हैं हमारा प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल क्या होता है, डाउन हो जाता है। क्या होता है, गिर जाता है। क्यों गिर जाता है? क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन की कोई जरूरत बची ही नहीं शरीर में। क्यों नहीं बची? क्योंकि अंडा, अंडे का निषेचन नहीं हो पाया। और जैसे ही हार्मोन डाउन हुआ, जैसे ही प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल डाउन हुआ, वैस, वैसे ही एंडोमेट्रियम जो होगी वापस टूट जाएगी और एग्जैक्ट 28 दिन बाद फिर से ब्लीडिंग होने लगेगी और वापस से रक्त स्राव शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो क्या होता है, वापस से रक्त स्राव शुरू, वापस से पहली फेज पे हम पहुंच गए। तो ऐसे चार फेज से होके हम गुजरते हैं। ठीक है, अगर यदि हम बात करें, दो कंडीशन हो सकती है। देखो ल्यूटियल फेज में दो कंडीशन, ल्यूटियल, ठीक है, ल्यूटियल फेज, ल्यूटियल फेज में दो कंडीशन होगी। इसमें क्या होगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ेगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ेगा, प्रोजेस्ट्रॉन स्तर बढ़ेगा, प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर बढ़ेगा, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर बढ़ेगा। अगर मान लो, अगर मान लो निषेचन हो गया, निषेचन, निषेचन हो गया, तब तो क्या हो जाएगा, अगर निषेचन हो गया तब तो क्या हो जाएगा, गर्भावस्था, ठीक है, गर्भावस्था क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, गर्भावस्था कंप्लीट। और अगर निषेचन नहीं हुआ, निषेचन नहीं हुआ, निषेचन नहीं हुआ, ठीक है, अगर मान लो किसी प्रकार का कोई निषेचन नहीं हुआ तो फिर क्या आ जाएगा, मासिक चक्र, मासिक चक्र। और ऐसा क्यों होगा, क्योंकि अगर निषेचन नहीं होगा तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाएगा, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, इसका लेवल कम हो जाएगा। और अगर मान लो कि निषेचन हो गया तो प्रोजेस्ट्रॉन का जो लेवल होगा वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ जाएगा और बढ़ जाएगा। अब निषेचन हो गया है तो प्रोजेस्ट्रॉन की जरूरत महसूस हो रही है, तो प्रोजेस्ट्रॉन पूरे 9 महीने तक आपको बने, बनाए रहेगा शरीर में। और मान लो अगर निषेचन नहीं हुआ तो मासिक चक्र चालू हो जाएगा। तो ये दो कंडीशन होती है, ठीक है।
अगर किसी को प्रेगनेंसी में मासिक चक्र आ जाता है तो, तो मिसकैरेज हो गया वो, है ना, किसी कारण से उसकी बॉडी में हार्मोन का इम्बैलेंस हो गया है, या फिर हो सकता है बच्चेदानी कमजोर है, या उसने ऐसा कुछ खा लिया है, ऐसी मेडिसिन खा ली है जिससे उसकी बॉडी के अंदर एंडोमेट्रियम टूट गई है, तो उसको पीरियड आ गए हैं, वो गर्भपात हो गया है। और यदि मान लो ऐसा ब्लड आया, मान लो कि छः सात महीने तक तो कोई ब्लड नहीं आया प्रेगनेंसी में, पर अंत अंत में ब्लड आया और, और उसमें कोई दर्द वगैरह नहीं हो रहा है, तो फिर वो प्लेसेंटा की प्रॉब्लम है, प्लेसेंटा वेजाइना की तरफ जो है वो जुड़ चुका है, ये मतलब होता है इसका, ठीक है ना। हाँ, तो यहाँ पर आप देखोगे इस प्रकार की दो कंडीशन हमें अंत में देखने को मिलती है। तो अगर अब हम यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाएं कि किस प्रकार से चार फेज है, तो आप इजीली समझ पा रहे होगे, ठीक है। और यदि आपको हाँ बुक परचेस करनी है तो बुक के लिए आप ऐप को ओपन कीजिएगा, ऐप पर जाइएगा आप हार्ड कॉपी बुक पे, हार्ड कॉपी पे क्लिक करोगे तो व्यू ओपन होगा, व्यू पर क्लिक करोगे तो सुपरवाइजर की बुक आपको सामने जो है पूरी दिखाई देगी, ठीक है। चलो उसके बाद देखो एक बार एक बात में हम सारे फेज लिख लेते हैं। तो हमने देखा कि हमने पढ़ा मा, जो मासिक चक्र है, मासिक चक्र के फेज अब सारे एक साथ हम लिख सकते हैं। पहला फेज होता है रक्त स्राव, क्या होता है? रक्त स्राव होता है, जिसे हम कहते हैं मेंस्ट्रुअल फेज, ठीक है, मेंस्ट्रुअल फेज कहते हैं। और ये कितने दिन का होता है? एक से एक से पांच दिन का ये होता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा फेज आता है प्रोलिफेटिव फेज। कौन सा आता है? Proliferative, proliferative phase, proliferative phase. Proliferative phase जो होता है वो कब का होता है? तो वो होता है छह से तेरह दिन, ठीक है, छह से तेरह दिन। और छह से तेरह दिन में क्या होता है? आपकी एंडोमेट्रियम बनती है, ठीक है, एंडोमेट्रियम बनती है। एंडोमेट्रियम का क्या होता है? निर्माण होता है, ठीक है। उसके बाद फिर एक फेज आता है आपका तीसरे नंबर पे, और उसका नाम है अंडोत्सर्ग। अंडोत्सर्ग, अंडोत्सर्ग को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? ओव्यूलेशन कहते हैं। ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन जो होता है आपका वो कौन से दिन होता है? तो हमने देखा चौदहवें दिन होता है, ठीक है। और अंडा फेलोपियन ट्यूब में आ जाएगा। और एक लास्ट स्टेज हमने कौन सी देखी? तो वो हमने देखी चौथे नंबर पर, उसका नाम क्या था? ल्यूटियल फेज, ठीक है, luteal, luteal phase, luteal phase, ठीक है। और ल्यूटियल फेज जो था वो कितने दिन का था? तो वो सोलह से अट्ठाईस दिन का चलता है। और इस समय क्या होता है? प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन जो है उसका लेवल क्या होता है? लेवल बढ़ जाता है, ठीक है, क्या होता है? बढ़ जाता है, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन का क्या होता है? लेवल बढ़ जाता है। और वापस से घूम फिर के हम फिर एक पहले दिन पे पहुंच जाते हैं। तो इस प्रकार क्या होता है? मासिक चक्र। मासिक चक्र जो है वो आपका लगभग पैंतालीस से पचास की उम्र में क्या होता है? बंद हो जाता है, जिसे हम मीनोपॉज कहते हैं, ठीक है ना।
हम्म, ठीक है, चलो किसी को कोई डाउट है इतने में पूछो, फिर आगे चलते हैं, जल्दी बताओ। इसका स्क्रीनशॉट ले लो जिसने नहीं लिया था, किसी को स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो। ठीक है, कोई डाउट नहीं है इसमें। देखो फोर्थ फेज जो होता है ल्यूटियल फेज, उसमें यह होता है ल्यूटियल फेज में कि जब अंडा फेलोपियन ट्यूब में आ जाता है तो उसके बाद से ल्यूटियल फेज शुरू होता है। ल्यूटियल फेज में प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जो है वो बहुत हाई हो जाता है ना, और प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है, हमारी जो एंडोमेट्रियम है वो बनी तो पहले से, लेकिन उसको और बनाने का प्रयास करता है, और मोटा करता है, और ऐसा वो पूरे 28 दिन तक करता है। लेकिन 28 दिन के बीच में कोई इम्प्लांटेशन तो हुआ ही नहीं, मतलब कोई बच्चा वगैरह बनने की प्रोसेस तो हुई नहीं है ना, तो फिर उसका कोई अर्थ नहीं रह जाता ना। वो दीवार तो हम इसलिए बना रहे थे ताकि बच्चा जुड़ेगा उस पे, पर कोई है ही नहीं बॉडी के अंदर कुछ, कोई गर्भ में कोई, कोई प्रेगनेंसी हुई नहीं, तो फिर क्या होता है, फिर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल अचानक से डाउन होता है और वही एंडोमेट्रियम टूट जाती है और बॉडी से आउट हो जाती है और पीरियड फिर से आ जाते हैं। ये मतलब होता है। नसबंदी के बाद फेलोपियन ट्यूब, देखो हाँ अच्छा प्रश्न है, ठीक है। नसबंदी के बाद मासिक चक्र चालू रहता है, क्यों चालू रहता है? एक बात बताओ, आपको किसने बोला कि जो हार्मोन होते हैं, एंडोमेट्रियम का जो निर्माण है, एंडोमेट्रियम के टूटने से ब्लीडिंग होती है, एंडोमेट्रियम का जो निर्माण होता है वो निर्माण हार्मोन के द्वारा होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन के द्वारा होता है। अब आप थोड़ा सा पीछे जाके ये सोचो कि हार्मोन क्या नली के माध्यम से शरीर में जाते हैं? जो फेलोपियन ट्यूब को काट देने से वो नली चोक हो जाएगी। जो हार्मोन होते हैं वो तो ब्लड के अंदर घुलकर फिर कहाँ पहुँचते हैं, गर्भ में पहुँचते हैं। तो एस्ट्रोजन हार्मोन जो होगा वो ब्लड के माध्यम से गर्भ तक पहुंचेगा और एंडोमेट्रियम का निर्माण कर देगा।
ठीक है, हार्मोन को फेलोपियन ट्यूब की जरूरत नहीं है कि वो फेलोपियन ट्यूब से गर्भ के अंदर जाएं। जो दीवार का निर्माण होगा वो एस्ट्रोजन के द्वारा होता है। एस्ट्रोजन नली के माध्यम से नहीं जाता, वो ब्लड के अंदर मिलके गर्भ के पास जाता है। ठीक है, तो अगर नसबंदी कर दी जाए तो केवल और केवल अंडे गर्भ में नहीं पहुंच पाएंगे, हार्मोन ब्लड के माध्यम से, नसों के माध्यम से गर्भ तक पहुंच जाएंगे और वैसी ही दीवार बनेगी। प्रोजेस्ट्रॉन भी आपका ब्लड में घुलकर ही पहुंचेगा और उसके बाद वो जब लेवल नहीं होगा तो वो टूट के वैसे भी बाहर हो जाएगा। तो नसबंदी के बाद मासिक चक्र पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जो अंडे होते हैं वो अंडे 24 घंटे में तो वैसे भी नष्ट हो जाते हैं, तो फेलोपियन ट्यूब में नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, देखो प्रेग्नेंट और ब्लड आता है किसी को तो वो दो कारण है, वो प्लेसेंटा उसका कारण हो सकता है। ठीक है, प्लेसेंटा कारण हो सकता है। अगर किसी प्रकार का कोई गर्भपात नहीं है फिर भी ब्लड आ रहा है और ब्लड जो है वो दर्द वगैरह कुछ नहीं हो रहा है, तो फिर जो प्लेसेंटा है ना वो योनि के साइड चिपक चुका है, तो ब्लड प्लेसेंटा का है। ठीक है, ये परमानेंट डली रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है, ये क्लास कहीं नहीं जा रही है। ठीक है, इसका मतलब प्रेगनेंसी में प्रोजेस्ट्रॉन और पहले एस्ट्रोजन में हो, क्या मतलब? नसबंदी फेल हो जाती है, ऑपरेशन फेल हो, हो जाता होगा बस इस कारण से। ठीक है, हाँ, उसके अलावा ये है कि गर्भावस्था अगर रोकनी है, देखो सीधी सी बात, जो भी ये इस समय इसके दौरान आपको खाने पीने की डाइट अच्छी रखनी है। सारा खेल डाइट का होता है, तेल मसाले की चीजों से दूर रहना होता है, इन सब जो होता है। उसके अलावा ऐसा कोई काम ना करे, बहुत ज्यादा हेवी काम ना करे, लेकिन थोड़ी बहुत एक्सरसाइज जो होती है ना, स्ट्रेचिंग, वो करनी चाहिए पीरियड के दौरान। एक्सरसाइज करनी ही चाहिए, वरना कुछ लोगों को पेट में जो दर्द होता है वो इसलिए होता है कि वो कुछ करते ही नहीं है फिजिकल वर्क। कुछ महिलाओं को पेट में बहुत दर्द होता है, वो बैठी रहती हैं दर्द के कारण। क्यों? क्योंकि वो फिजिकल दर्द जो है, फिजिकल पेन, उनको वो फिजिकल कोई वर्कआउट नहीं करती। अगर वो थोड़ा सा वर्कआउट करे, जैसे कि एरोबिक्स हो गया, थोड़ा सा डांस हो गया हल्का फुल्का, हाथों को फैलाए, तो वो ये देखेंगी कि उस मंथ उनको जो पीरियड आए ना वो बहुत आसानी से होके चले गए, मालूम ही नहीं पड़ा, मतलब दर्द बहुत कम हो जाता है। और यदि हम सिर्फ बैठे रहने का काम करते हैं, सिर्फ खा रहे हैं, धीरे धीरे चल रहे हैं, फिजिकल वर्कआउट हमारे बॉडी में नहीं है, तो फिर हमें पेन होगा, हमें दर्द होगा, और फिर है खाने पीने से हमारी ब्लीडिंग भी ज़्यादा हो सकती है। ठीक है, सब खाने पीने पे आप हेल्दी फूड नहीं खा रहे, तेल मसाला खा रहे हो, खट्टा खा रहे हो ज़्यादा, तो प्रॉब्लम होगी। ठीक है, इसके एमसीक्यू टाइम ही नहीं बचा तो क्लास ही खत्म हो गई एमसीक्यू की।
ठीक है, चलो ये पूरा सेशन मैंने पहले ही बोला था, मासिक चक्र में समझा दूंगी, इसमें टर्म लिखवा दूंगी, ठीक है। तो ये आपका हुआ मासिक चक्र कंप्लीट। इससे ऊपर कोई मुझे नहीं लगता कि अब प्रश्न आपका बन सकता है। मासिक चक्र वाला छोटा सा टॉपिक था, कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब कल पढ़ेंगे हम इसको आगे, ठीक है। हाँ नहीं, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज सब में, पोछा लगाते हैं ना, पोछा लगाते हैं महिलाएं प्रेगनेंसी में, पोछा लगाती हैं, झाड़ू लगाती हैं, तो वो उनकी नॉर्मल डिलीवरी को बढ़ावा देने के लिए होता है। कुछ एक्सरसाइज जो है वो तो करनी चाहिए, ऐसा नहीं होता, कुछ एक्सरसाइज जो है रेगुलरली करनी चाहिए, वरना फिर वो ऐसे के ही फिर बाद में क्या होता है, ऑपरेशन करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि उनकी बॉडी खुलती नहीं है, खुल नहीं पाती ना बॉडी, इस कारण से। बाकी तो कुछ भी नहीं है। मीनोपोज के साइड इफेक्ट हो सकते हैं, नहीं, अगर मासिक चक्र एक समय बाद खुद ही बंद हो जाता है तो उसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। हाँ, बच्चेदानी निकलाने के साइड इफेक्ट हैं। अगर कोई बच्चेदानी को बाहर निकला लेता है तो फिर उन महिलाओं के अंदर जो है उनकी एज बहुत जल्दी दिखने लगती है, और साथ ही साथ उनको जो है चिड़चिड़ापन, मूड स्विंग है ना, या फिर उनको बहुत ज़्यादा एकदम से चिढ़ हो जाना कोई बात को, ऐसा अगर आप लोग समय से पहले बच्चेदानी निकला लेते हैं तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। मीनोपोज से कोई साइड इफेक्ट ऐसे खास नहीं है, एक समय बाद तो वैसे भी बंद होना ही है उसको, ठीक है। अगर खुद से बंद नहीं, खुद से बंद हो जाए तो सही है वो, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, आटा पीसना, ऐसे इस प्रकार से आटा पीसना, थोड़ा सा एक्सरसाइज करना, ये सब चलता रहता है। एरोबिक क्या करो, एक गाना लगा लिया करो और उस गाने के ऊपर डांस किया करो खूब, अकेले कमरे में, ये एक्सरसाइज हो गई, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। घर के किसी कोने में गाना लगाओ और गाने पे डांस करो, और गाना, गाने पे डांस ऐसे ही मत करना कि टाइल्स तोड़ दो, ऐसा डांस करना है कि अपने हाथ पैर खुले, स्ट्रेचिंग करो, डांस करो, चार गानों पे डांस कर लो आराम आराम से, यूं ही एक्सरसाइज हो जाएगी दिन भर की, ठीक है। सुबह सुबह क्या करो ऐसा। चलिए अब फिर मिलेंगे, कल मिलते हैं हम। कल तो आपका, अरे दादा मेरी शादी नहीं हुई है, हैं? मेरे क्यों शादी के पीछे पड़ो तुम लोग, <laughs> ठीक है। चलो आप कल संडे है, कल टेस्ट रहेगा, कल का सॉल्यूशन है बता दूं कि चार बजे, इसके बाद वर्ग दो वालों की क्लास है, उस पर आ जाओ फटाफट से, है ना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। मेरी शादी की टेंशन मत करो, मेरे को पढ़ा पढ़ा के इतना मन भर गया मेरा, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय भारत।